दोस्तों आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं Abu Dhabi T10 league का जो आज मैच खेला जाएगा, यहाँ पर फोर्टीन मैच दिल्ली बुल्स वर्सेस यहाँ पर Deccan Gladiators DB versus DG, ये दो टीम्स के बीच जो मैच खेला जाएगा उसके मैच प्रीव्यू स्टार्ट analysis. दोस्तों यहाँ पर आ, मैच के प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel नहीं ज्वाइन किया तो दोस्तों आप यहाँ पर बहुत कुछ मिस कर रहे हो। मतलब क्या कि जो फाइनल टीम्स GL और SL की टीम्स हमने देने वाले हैं वो हमको आपको सिर्फ और सिर्फ हमारे telegram channel पर ही मिलेगा, जिसका लिंक दोस्तों वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर है। तो आप अभी जाइए, जाके लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए और हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। साथ में गाइस देखिए आप टेलीग्राम पर जाके target win fantasy लिख के सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, फाइनल टिप्स के लिए आप अभी के भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों telegram channel ज्वाइन करने का फायदा क्या है कि हमने जो क्रिकेट के रिलेटेड सारे न्यूज अपडेट्स देते हैं, साथ में किसी भी मैच का किसी भी तरह के अपडेट्स, बारिश होगा कि नहीं, या फिर दोस्तों वेदर कंडीशन कैसा रहा, पिच रिपोर्ट कैसा रहा, तो सारे के सारे बात हम टेलीग्राम पर ही शेयर करते हैं। इसलिए दोस्तों आपको telegram channel ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैच की बात करने से पहले आपको बताऊंगा कि देखिए ये होने वाला है फोर्टीन मैच। तो यहाँ पर देखिए मैच की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए पहला मैच दोस्तों हर दिन यहाँ पर तीन मैचेस होता है Abu Dhabi T10 league का, आप सभी को पता है। पहला दोस्तों शाम को साढ़े पाँच बजे, दूसरे शाम को सात बज के पैंतालीस मिनट में और तीसरा रात को दस बजे। तो ऐसा ही कुछ शेड्यूल रहता है दोस्तों। ये लास्ट शेड्यूल वाला मैच है रात को दस बजे। तो यहाँ पर देखिए बाउंड्री की बात करें, शेख जायद स्टेडियम पर मैच हो रहा है तो आप सभी को पता होगा। यहाँ पर देखिए ड्यू की कोई चांसेस नहीं है, रात में हो जाए या फिर शाम में हो जाए। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, बाउंड्रीज डायमेंशन बहुत ही छोटा कर दिया गया है, सिक्सटी फाइव मीटर्स के आसपास बाउंड्रीज है दोनों साइड का, स्क्वायर और स्टेट्स। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि ज़्यादा एंटरटेन के लिए यहाँ पर बाउंड्री छोटा कर दिया जाता है, चार से लेके मतलब चौके छक्के देखने के लिए यहाँ पर पैंसठ से लेके सत्तर मीटर्स के आसपास बाउंड्रीज कर दिए गए हैं। नहीं तो दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि यूएई के अंदर जितने ग्राउंड्स हैं उनमें से शेख जायद स्टेडियम सबसे बड़ा रहा बाउंड्री डायमेंशन से थ्रू। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही छोटा कर दिए गए बाउंड्रीज, तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर्स आपको देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एवरेज स्कोर बन रहा है एक सौ नौ से लेके एक सौ बारह तक, जो कि डिसेंट रहा T10 league के लिए। दस से ऊपर इकोनॉमी मतलब रन्स पर ओवर बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको बैटर्स को भी लेना चाहिए या फिर दोस्तों ऑलराउंडर्स बॉलर्स को भी पिक करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों विकेट्स भी बहुत ज़्यादा निकलते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर उतना ज़्यादा चेस नहीं होते दोस्तों। अगर किसी टीम ने एक सौ दस प्लस रन्स बना दी तो वो ना वो रन्स नहीं चेस होते। ये एक मतलब आ, देखने वाली बात है कि यहाँ पर किस तरह से मैचेस टीम्स ने जीत रहा है, तो उतना ज़्यादा चेसेस नहीं हो रहा है। और दोस्तों दोनों टीम्स के रिसेंट फॉर्म की अगर आप बात करोगे तो दिल्ली बुल्स लास्ट जो पाँच मैच खेले उनमें से एक टाई किए थे और एक जीते। और दोस्तों यहाँ पर आ, लास्ट जो पाँच मैच खेले डीजी के टीम, डेक्कन ग्लैडिएटर्स की टीम, पाँच में से चार मैच जीते, तो बहुत ही बढ़िया फॉर्म पर चल रहा है डेक्कन ग्लैडिएटर्स की टीम। और दोस्तों दिल्ली बुल्स की टीम मतलब उनके हिसाब से डेक्कन ग्लैडिएटर्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा खराब फॉर्म पर चल रहा है। दोस्तों वेदर बिल्कुल क्लियर रहने वाला है, पिच रिपोर्ट आपको बता दिए। और दोस्तों अभी आपको बताऊंगा रिसेंट मैच की परफॉर्मेंस। दोस्तों दिल्ली बुल्स की तरफ से लास्ट मैच परफॉर्मेंस पर कौन कौन से प्लेयर अच्छा थे उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन कौन से प्लेयर लास्ट मैच पर परफॉर्मेंस अच्छा की थी। तो दोस्तों ओपनिंग पर आए थे रकीम कॉर्नवॉल और राइली रसो। यहाँ पर आप देखिए ये जो दो प्लेयर है राइली रसो और रकीम कॉर्नवॉल, दोनों ने दोस्तों जीरो जीरो पे आउट हो गए, दोनों ने जीरो जीरो पर आउट हो गए। बहुत ही शानदार बात है दोस्तों। ओपनर दोनों आए और एक एक गेंदों में जीरो जीरो रन करके चले गए, तो ये बहुत ठीक ठाक बात है। टॉम बैंटन लास्ट मैच का एक अच्छा खासा बैटर्स रहा है, छत्तीस रन की थी। टीम की जो ख़राब हालत थी वहाँ से थोड़ा सा आ, क्या बोल सकते हैं इनिंग्स बिल्डअप करने की कोशिश की थी। बाकी दोस्तों टीम डेविड ने थोड़ा सा इनको पार्टनरशिप किए थे, इनके साथ सोलह रन बनाए। और बाकी इनको छोड़ के दोस्तों केमो पॉल ने एक अच्छा इनिंग्स खेली थी, अट्ठारह गेंदों में छत्तीस रन बनाकर। दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑलराउंडर सेक्शन पर केमो पॉल है, देखिए इन्होंने अट्ठारह गेंदों में छत्तीस रन बनाए थे, तो ये भी ठीक ठाक चॉइस आपके लिए हो सकता है ऑलराउंडर सेक्शन पर दोस्तों। इसलिए आपको कहता हूँ कि ऑलराउंडर्स को हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा पिक किए। और दोस्तों अभी बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की, दोस्तों वाकस मकसूद ने निकाले एक विकेट, यहाँ पर आपको मिलेगी कहाँ पे, देखिए दोस्तों बॉलिंग सेक्शन पर आपको मिल सकते हैं। वाकस मकसूद ने निकाले एक विकेट और बाकी यहाँ पर रिचर्ड ग्लेसन ने निकाले एक विकेट। दोस्तों रिचर्ड ग्लेसन कहाँ पर है, यहाँ पे देखिए रिचर्ड ग्लेसन ने निकाले एक विकेट। तो ऐसे कुछ लास्ट मैच परफॉर्मेंस थी यहाँ पर दिल्ली बुल्स की। अभी आपको लेके चलता हूँ यहाँ पर डेक्कन ग्लैडिएटर्स की तरफ से लास्ट मैच पर कौन कौन से प्लेयर अच्छे परफॉर्मेंस की थी। वैसे भी देखिए निकोलस पुरन तो मतलब आए और छा गए यहाँ पर टी टेन लीग के अंदर, लेकिन लास्ट मैच पर उतना अच्छा नहीं चले दोस्तों। लास्ट मैच पर सिर्फ आ, सात रन बनाकर आउट हुए थे, उससे पहले अस्सी सत्तर करके रन स्कोर कर रहे थे। आ, सुरेश रैना इंडिया के मशहूर बल्लेबाज है, आ, आज बर्थडे भी है उनका, तो फिर से एक बार अच्छा कर सकते हैं। उन्नीस गेंदों में अट्ठाईस रन की थी लास्ट मैच पर, अगर फिर से इनको टू डाउन खेलने का मौका मिले वहाँ पर भी अच्छे कर सकते हैं। बाकी इनको छोड़ के दोस्तों डेविड वाइसी जो है उन्होंने बनाए थे लास्ट मैच पर पंद्रह रन, एक ठीक ठाक स्कोर कर रहे थे। और आ, बाकी दोस्तों ओडेन स्मिथ लास्ट मैच पर बहुत ही बड़े परफॉर्मेंस की थी, उन्नीस गेंदों में अड़तीस रन बनाए थे, तो ये भी आपके लिए बहुत बड़े चॉइस हो सकते हैं ओडेन स्मिथ। आप ऑब्वियसली इनको पिक कीजिए क्योंकि दोस्तों पूरे दो ओवर डालेंगे, साथ में अगर इनकी बैटिंग आ गई तो वहाँ पर तो कोई दूसरी बात नहीं चलेगा क्योंकि इन्होंने पिटाई करने वाला है, सीधी सी बात। दोस्तों अभी बॉलिंग सेक्शन की तरफ अगर आप देखोगे दिल्ली बुल्स के दो ही विकेट निकल पाए ओपोनेंट का, ओडेन स्मिथ ने एक, जोशुआ लिटिल ने एक। दोस्तों ये यहाँ पर एक सिंपल बात है, जोशुआ लिटिल ने एक विकेट निकाले और उसके साथ ओडेन स्मिथ ने एक विकेट निकाले, तो ऐसे ही कुछ परफॉर्मेंस रहा था। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, तो दोस्तों हमने आपको पहले ही कहा था कि यहाँ पर चेस उतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि चेस नहीं होगा। आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रेडिक्ट करना पड़ेगा कि दूसरी टीम के पास जो टीम चेस कर रहा है उनके पास प्लेयर्स कैसा है, उनके एबिलिटीज़ कैसा है, उसके अकॉर्डिंग आप कह सकते हो, आप यहाँ पर प्रेडिक्ट कर सकते हो कि टीम चेस करेगा कि नहीं कर सकतेगा कि नहीं। तो इसलिए दोस्तों आपको थोड़ा बहुत पेशेंस रख के टॉस तक वेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए विकेट कीपर सेक्शन की बात करें, बैंटन, निकोलस पूरन, हम यहाँ पर फिर से एक बार पूरन के साथ ही जाने वाले हैं। बैंटन को इस मैच के लिए हमने ड्रॉप कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों टू डाउन खेल रहा है, एक अच्छी बात है, अपॉर्चुनिटी मिलेगा, तो इसलिए आप इनको ट्राई कर सकते हो। दोस्तों बैटिंग सेक्शन की बात करें, रायली रसू, सुरेश रैना, सब दोस्तों यहाँ पर हमने पिक करने वाले हैं। यहाँ से टिम डेविड, ये तीनों प्लेयर्स हमारे टीम पर रहेगा। दोस्तों एक ओपनर रहा, एक मिडिल ऑर्डर है, यहाँ से देखिए एक वन डाउन है और दोस्तों टू डाउन हमने पिक किए। ओपनर यहाँ पर डीजी डेक्कन गार्ड्स की तरफ से हमने पिक नहीं किया, तो कोई बात नहीं दोस्तों, ओपनर को लेना आ, चाहिए कि नहीं वो अलग बात है। दोस्तों यहाँ पर इमाद वसीम नहीं खेल रहा है, आंद्रे रासल रहेगा हमारी टीम पर, बॉलिंग कर सकते हैं पूरे दो ओवर। डेविड वाइसी रहेगा, केमो पॉल रहेगा ओडेन स्मिथ के साथ। दोस्तों बाकी देखिए डोमिनिक ड्रेक्स को आप अलग कॉम्बिनेशन पर ट्राई कर सकते हो, आपके लिए ये भी ठीक ठाक चॉइस हो सकते हैं। पावर प्ले में एक विकेट अगर इनको मिल जाए तो ये दो से तीन विकेट लेके ही थमेगा, जितना हमने इनको फॉलो किए देखे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन पर रहने वाले रिचर्ड ग्लेसन, जोशुआ लिटिल, उसी का दोस्तों हमने पिक करने वाले हैं यहाँ से देखिए वाकस मकसूद को। तो दोस्तों अभी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बारी है, यहाँ पर देखिए सबसे बड़े जो कैप्टनसी के चॉइस यहाँ पर रहने वाले हैं निकोलस पूरन, वाइस कैप्टन हम यहाँ पर बनाएंगे दोस्तों ओडियन स्मिथ को। तो दोस्तों टीम को सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाएंगे, प्रीव्यू थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। यहाँ से देखिए दोस्तों विकेट कीपरिंग सेक्शन पर रहने वाले निकोलस पूरन जो सबसे सबका फेवरेट चॉइस है, लेकिन दोस्तों हाल ही में किया हुआ इनको वेस्ट इंडीज़ की कप्तानी से स्टेप डाउन कर दिया गया है, इसको थोड़ा सा चोट लग सकता है दिल पे, लेकिन दोस्तों क्या करें, ये फैक्ट है। अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे थे, टीम को नहीं जिता पा रहे थे, इसलिए दोस्तों इनको स्टेप डाउन कर दिया और रोमन पॉवेल को टीम का कप्तानी दे दिया। तो उसके लिए यहाँ पर थोड़ा सा एंग्री होकर खेल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए बैटिंग सेक्शन की बात करें, Suresh Raina, Rilee Rossouw, Tim David तीनों यहाँ पर बहुत बढ़िया चॉइस। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें दोस्तों, Andre Russell, David Wiese, Keemo Paul, Odean Smith चार यहाँ पर बेस्ट पिक। और बॉलिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों, Joshua Little, Richard Gleeson, Waqas Maqsood. तो फिलहाल हमारे टीम का कप्तान कौन रहने वाला है दोस्तों, निकोलस पूरन कप्तान, साथ में दोस्तों वाइस कप्तान बनाएंगे ओडेन स्मिथ को, जिन्होंने बैटिंग से ना हो पाए तो बॉलिंग से आपको जरूर कंट्रीब्यूट करके देंगे, ऐसे ही कुछ कर सकते हैं ये प्लेयर्स। तो दोस्तों बाकी यहाँ पर बात करें GL की अलग अलग चॉइसेस की, दोस्तों Tim David, Suresh Raina, Andre Russell, David Wiese, Keemo Paul, सब दोस्तों वाकस मकसूद, ये छह प्लेयर्स आपके लिए GL की टीम पर अलग अलग कॉम्बिनेशन के लिए अच्छा खासा कप्तान भाई वाइस कप्तान का चॉइस रहने वाला है इस मैच पर। ऑब्वियसली आप इनको ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए एक स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी कभी हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर target win fantasy लिख के सर्च करिए, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हो। नहीं तो दोस्तों अगर आपको टेलीग्राम की लिंक चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, लिंक पर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए, फाइनल अपडेट्स के लिए आप अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको टॉस के बाद लाइनअप, फाइनल लाइनअप आने के बाद फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ साथ दोस्तों अगर टाइम मिले तो 6 से लेके 11 तक GL के टिप्स आपको वहाँ पर मिलेगा ही मिलेगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।